DERC अध्यक्ष पद पर नियुक्ति को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली सरकार की याचिका पर सुनवाई टल गई है। सीजेआई ने कहा है कि प्रशासनिक सेवाओं पर नियंत्रण और कमीशन ट्रिब्यूनल में नियुक्ति का आधार एलजी को देने वाले केंद्र के कानून की वैधता को चुनौती देने वाली दिल्ली सरकार की याचिका पहले से ही सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ के सामने पेंडिंग है। इस याचिका पर सुनवाई करने से पहले संविधान पीठ के फैसले का इंतजार कर लेते हैं। तब तक अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर नियुक्ति किए जस्टिस जयंत नाथ DERC के चेयरपर्सन बने रहेंगे। तो इसे माना जा सकता है कि फिलहाल तो दिल्ली सरकार के लिए एक झटका है। अरविंद, क्या हम यही समझें और ये बात सही है कि ऑफिसर्स के ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला भले ही कानून की शक्ल ले चुका हो केंद्र की तरफ से, लेकिन एक तरफ तो कोर्ट में है ही ये मामला, क्या हम यही समझें कि दिल्ली सरकार को फिलहाल इंतजार करना होगा?
बिल्कुल, और जिस बात की संभावना थी वही हुआ है, क्योंकि जीनत, अगर इस मामले की पृष्ठभूमि में हम जाएं, बैकग्राउंड में जाएं, तो जनवरी में पहले DERC का जो अध्यक्ष पद की जो था वो खाली हुआ। उसके चार महीने के बाद दिल्ली सरकार ने पहले सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था और दिल्ली सरकार का ये कहना था कि इस अध्यक्ष पद के लिए जस्टिस राजीव श्रीवास्तव के नाम की सिफारिश उसने एलजी को भेजी है, लेकिन एलजी उस पर कोई फैसला लेने में देरी कर रहे हैं। उसके बाद एलजी ऑफिस की तरफ से कोर्ट को यह बताया गया कि एलजी इस बिंदु पर कानूनी राय ले रहे हैं कि क्या उनको दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से मशवरा करने की जरूरत है या फिर मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के, जहां के वो जज रह चुके हैं, उसके चीफ जस्टिस से मशवरा करने की जरूरत है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर हैरानी जताई थी और कोर्ट ने कहा था कि दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से मशवरा करने का कोई सवाल ही नहीं उठता। जाहिर तौर पर चूंकि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के वो जज रहे हैं तो वहां के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से ही मशवरा करना बनता है। लेकिन इसी बीच दो महत्वपूर्ण बात हुई। पहला ये कि केंद्र सरकार एक ऑर्डिनेंस ले आई और इस ऑर्डिनेंस के सेक्शन 45 डी के तहत जो केंद्र सरकार को अख्तियार मिला उसके तहत एलजी ने जस्टिस उमेश कुमार की नियुक्ति कर दी। इसके बाद दिल्ली सरकार ने फिर से सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और उन्होंने इस सेक्शन को भी चुनौती दी और जस्टिस उमेश कुमार की नियुक्ति को भी चुनौती दी, ये कहते हुए कि बिना दिल्ली सरकार को विश्वास में लिए हुए एलजी ने ये एक तरफा फैसला लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने पहले जस्टिस उमेश कुमार के शपथ पर रोक लगाई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक मौका दिया कि बेहतर होगा कि एलजी और सीएम आपस में मीटिंग करके किसी एक नाम पर सहमति बना दे, लेकिन जब सहमति नहीं बनी तो जस्टिस जयंत नाथ को चार अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त कर दिया और कहा कि उनकी नियुक्ति एडहोक बेसिस पर होगी। तो ऐसे में सवाल अब ये कायम था, जिस बिंदु पर कोर्ट को विचार करना था वो ये कि DERC के अध्यक्ष पद पर अगर फैसला लेने में एलजी का कितने दखल का अख्तियार बनता है और क्या दिल्ली सरकार को बिना विश्वास में लिए भी इस बात का फैसला लिया जा सकता है नहीं, इस बिंदु पर विचार करना बनता है। लेकिन चूंकि जिस ऑर्डिनेंस पहले को चैलेंज किया गया था, वो अब कानून की शक्ल ले चुका है। उस कानून में दो बातें हैं। एक तो प्रशासनिक सेवाओं पर नियंत्रण का मसला है कि अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार एलजी को दे दिया गया है। दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो ये कि कमीशन के अंदर, ट्रिब्यूनल के अंदर नियुक्ति में भी एलजी को एक अधिकार दे दिया गया है। अब चूंकि पूरे कानून की कोर्ट समीक्षा करेगा और ये मामला संविधान पीठ के सामने पेंडिंग है, तो उसी कानून का एक छोटा एक एक एक, एक हिस्सा है जो कि ये बात कहता है कि कमीशन और ट्रिब्यूनल में भी नियुक्ति वो एलजी की मर्जी से होगी।
जी।
और यहाँ पर DERC के अध्यक्ष पद पर दिल्ली सरकार चाहती है कि उसको विश्वास में लिया जाना चाहिए, एलजी ऐसे फैसला नहीं ले सकते। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा है कि संविधान पीठ के सामने मूल इशू पेंडिंग है, जहां पर पूरे कानून को ही चैलेंज किया गया है दिल्ली सरकार की तरफ से, उस पर फैसला आने दीजिए। और जब उस पर फैसला आ जाएगा तो इस बात की संभावना है जीनत की जो सवाल DERC के अध्यक्ष पद पर और इस सेक्शन 45 डी की वैधता को लेकर दिल्ली सरकार ने अपनी याचिका में अलग से उठाया है, उस सवाल का भी जवाब मिल जाएगा। अगर फिर भी कुछ बचता है, कोई शंका बचती है, तो जाहिर तौर पर यह पिटीशन जब सुनवाई के लिए लगेगी तो उसका समाधान भी मिल जाएगा।
बहुत शुक्रिया अरविंद आपका तमाम जानकारियों के लिए। तो फिलहाल तो दिल्ली सरकार के लिए इसे आप एक झटका कह सकते हैं एक लाइन में।